Hello friends, welcome to my channel Dr. Priyanka's Kitchen. आज मैं kaju katli बनाने जा रही हूँ, तो आप लोग प्लीज़ मेरी वीडियो को ज़रूर देखिए ताकि आप लोग भी इस दिवाली अपने घर में अपने ही हाथों से स्वादिष्ट kaju katli बनाकर खुद भी खाएं और अपने गेस्ट को भी खिला सकें। तो चलिए फ्रेंड्स, शुरू करते हैं। Kaju katli बनाने के लिए हमने यहाँ पर एक कटोरी काजू लिया है, यानी कि जो मेज़रमेंट में 200 ग्राम है। तो सबसे पहले इसे हम पाउडर्ड फॉर्म में पीस लेंगे। ये देखिए, बिल्कुल पाउडर्ड फॉर्म में है, लेकिन अगर काजू में हल्का भी दरदरा रह गया तो वो ठीक नहीं रहेगा। तो इसके लिए अब हम इसे सीव कर लेंगे, यानी कि छान लेंगे। काजू के पाउडर को हमने अच्छी तरह से छान लिया है। अब एक पैन गरम करके हम उसमें हाफ कप चीनी, चीनी हमें काजू का हाफ ही लेना है क्योंकि kaju katli बहुत ज़्यादा मीठी अच्छी नहीं लगती, लेकिन अगर आप ज़्यादा मीठा पसंद करते हैं तो आप चीनी की क्वांटिटी अपने हिसाब से, अगर ज़्यादा मीठा पसंद है तो ज़्यादा कर सकते हैं और कम पसंद है तो कम। और अब इसमें हम हाफ कप पानी डाल देंगे और इसे कंटिन्यूअसली चलाते रहेंगे और फ्लेम को हम मीडियम कर देंगे। इस चाशनी को हमें बॉयल होने तक मीडियम फ्लेम पर ही रखना है। और चाशनी को जो है आप एक तार की बनाएंगे। जब तक कि ये एक तार की चाशनी ना बन जाए तब तक इसे हमें पकाना है और इसे कंटिन्यूअसली हम चलाते रहेंगे ताकि ये नीचे चिपके नहीं और चाशनी अच्छे से तैयार हो सके। लगभग चार मिनट हो चुके हैं हमें चाशनी को पकाते हुए। तो अब हम इसे थोड़ा सा देख लेंगे, आराम से हल्का ठंडा होने पर ही देखना है। ये देखिए जस्ट बनने को है, तो इसे हम अराउंड वन मिनट तक और पकाएंगे, यानी कि चाशनी को लगभग चार से पाँच मिनट तक मीडियम फ्लेम पर पकाने के बाद ये चाशनी बिल्कुल रेडी हो गई है। तो अब इस स्टेज पर हम इसमें काजू का पाउडर ऐड कर देंगे।
और इसे इंस्टेंट ही हम फेंटेंगे ताकि काजू की गांठें ना बने। तो उसके लिए इसे हमें कंटिन्यूसली फेंटना पड़ेगा। और अब हम फ्लेम को लो टू मीडियम कर देंगे। लगभग तीन मिनट पकाने के बाद ये आप देख सकते हैं कितना अच्छा स्मूथ सा पेस्ट हमारा बनकर तैयार हो गया है। और इसे अभी भी हमें कंटिन्यूसली चलाते रहना है। अब इसमें वन टेबलस्पून देसी घी ऐड करेंगे। और साथ ही दो तीन इलायची का पाउडर ऐड करेंगे और इन्हें अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे। इलायची पाउडर फ्रेंड्स ऑप्शनल है। अगर आपको ओरिजिनल काजू का टेस्ट चाहिए तो आप इस स्टेप को स्किप कर सकते हैं। kaju katli का पेस्ट बिल्कुल परफेक्टली तैयार हो गया है। आप इसकी कंसिस्टेंसी देख सकते हैं, इतना ही रखना है। अब हम फ्लेम को ऑफ कर लेंगे। अब यहाँ पर हमने एक Butter Paper लिया है। अगर आपके पास Butter Paper नहीं है तो आप homemade Butter Paper भी बना सकते हैं। Butter Paper बनाने की लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में दी गई है, आप वहाँ जाकर देख सकते हैं। अब इस Butter Paper पर हम इस काजू के पेस्ट को पलट लेंगे। और इससे स्पैचुला की हेल्प से हम इसको इस तरह से पलटते रहेंगे। यानी कि हमें इस पेस्ट को यूँ ही छोड़ना नहीं है, बल्कि इसे हमें इस तरह से पलटते रहना है। अराउंड वन मिनट तक मैंने इसको इस तरह से उलट पलट किया और जैसे ये हल्का सा ठंडा होने लगा, ये आप देख सकते हैं ये बिल्कुल जमने लग गया है। अब हम इसका डो बना लेंगे।
ये देखिए, काजू के पेस्ट का पूरा एक डो अच्छे से तैयार हो गया, जो कि अब अपने हाथों में आ रहा है। तो अब इसे थोड़ा सा इस तरह से शेप दे देंगे, यानी कि हल्का हल्का गोल कर लेंगे ताकि ये रफ सा ना रहे। और फिर इसे Butter Paper पर रख लेंगे और फिर इस पर एक दूसरा Butter Paper लगा लेंगे और हल्के हाथों से इसे रोल कर लेंगे। ये अच्छी तरह से रोल हो गया है। तो अब इस ऊपर वाले Butter Paper को बहुत ही सावधानी से यहाँ से हम निकाल लेंगे। अब इसके ऊपर हम ये चांदी का वर्क इस तरह से चिपका देंगे। ये चांदी का वर्क चिपक गया है। तो अब एक स्केल की हेल्प से, या आप ऐसे ही चाहें तो ऐसे भी कर सकते हैं, इस kaju katli को हम डायमंड शेप में कट कर लेंगे। ये देखिए, हमारी kaju katli बनकर बिल्कुल तैयार हो गई है। ये मार्केट से भी ज़्यादा अच्छी और बहुत ही आसान तरीके से बनी है। तो फ्रेंड्स, आप इसे घर में ज़रूर ट्राई करिए और मेरी वीडियो आपको कैसी लगी कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइए। वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक शेयर करिए, लाइक करिए और अगर अब तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब करके बेल आइकन ज़रूर प्रेस करिए। Thank you friends.